दोस्तों, आज हम एक PRINTER दिखाएंगे जो PRINTER HP DESKJET INK ADVANTAGE 3536 AIO all in one PRINTER है। जो PRINTER ऑन करने के बाद दो एरर शो करते हैं। एक देखिए, इसमें ब्लैक cartridge ख़त्म हो गया, उसका एरर, साथ ही साथ page ERROR भी शो कर रहे हैं। तो हम इसको दिखाते हैं, देखिए ऑटोमेटिकली इसमें आ जाएगा ई थ्री एरर। ये देखिए अचानक मैंने कुछ किया ही नहीं, कोई कमेंट दिया ही नहीं, फिर भी ई थ्री एरर शो कर रही है। देखिए पहले एक ब्लैक एरर दिखा रहा है cartridge का, साथ ही साथ इसमें page ERROR भी दिखा रहा है, जैसे कि पेज इसमें ऑलरेडी है। तो मैंने एक बार ब्लैक बटन प्रेस कर दिया तो जीरो हो गया, इसका मतलब PRINTER अब रेडी है। लेकिन इसको कैसे रिजॉल्व कर पाएंगे वही यूनिक टेक्निक आज इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। दोस्तों आज नया है तो मेरे चैनल द टेक्निकल इंट्रो में स्वागत है। तो मेरे चैनल जो है उसको सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, इसी तरह यूनिक वीडियो सबसे पहले आपको मिले इसलिए। तो don't forget it and subscribe my channel and click on the bell icon. दोस्तों मैं हूं Rajkumar, आप लोग देखिए ये जो एरर है ई थ्री एरर, वही ई थ्री एरर आप कैसे रिजॉल्व कर पाएंगे यही यूनिक टेक्निक हम इसमें दिखाने वाले हैं। तो स्क्रिप्ट करके मत देखिए, बार-बार हर एक वीडियो में हम बोलते हैं स्क्रिप्ट करके मत देखिए, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। दोस्तों सेव करके रखिए, बाद में देखिए। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप, ये देखिए मैंने डोर ओपन कर दिया, इसका मतलब ये जो हेड है बीच में आना चाहिए, लेकिन इसमें देखिए लेफ्ट साइड में जाके वो स्टॉप हो गया, बीच में नहीं आया। लेकिन जैसे कि आपको मालूम है, आप लोग सभी जानते हैं कि डोर ओपन करने के बाद जो हेड है, मन मतलब जो cartridge है, cartridge ये बीच ये जो स्टिकर लगा हुआ है इधर आके खड़ा होना चाहिए, मिडिल ऑप्शन में इधर आके स्टॉप होना चाहिए हेड को। लेकिन ये हेड स्टॉप नहीं हो रहा है बीच में, कोई राइट साइड या लेफ्ट साइड में जाके ये बंद हो रहा है। क्यों ऐसे बंद हो रहा है और इसको कैसे आप रिजॉल्व कर पाएंगे वही देखिए इस वीडियो में। तो पहले हम क्या करेंगे, आप लोग जानते ही हैं तो कैसे इसको, अ, डिसअसेंबल करते हैं। चारों स्क्रू से जुड़े रहते हैं, तो हम ये देखिए स्क्रू पहले निकाल देते हैं। इस साइड में दो रहते हैं और ऊपर में दो टॉप में, तो ये वाला हम हटा दिए। ये देखिए चारों स्क्रू है, ज़्यादा नहीं है। तो और खोलते वक्त थोड़ा केयरफुली इसमें खोलिएगा।
देखिए ई थ्री एरर दे रहा है तो मैंने PRINTER को ऑफ कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे, स्कैनर का जो ऑप्शन है ये पार्ट उसको अलग कर देते हैं। दो केबल से जुड़े रहते हैं तो बी केयरफुल, नहीं तो केबल और स्कैनर पार्ट डैमेज हो सकते हैं। तो दोस्तों ध्यान से ये देखिए, इस केबल के साथ जुड़े रहते हैं लॉजिक बोर्ड के साथ, तो इसको हम इस तरह निकाल देते हैं। तो अलग हो गया। ये जो स्कैनर पार्ट है, स्कैनर पार्ट को हमने अलग कर दिया और अभी जो देख पा रहे हैं मूव हो रहा है। और ये जो है एक ऑल इन वन PRINTER है, प्रिंट स्कैन कॉपी, उसके साथ वाईफाई भी है, जो कि आप ई प्रिंट दे सकते हैं, मतलब स्मार्टफोन से भी आप प्रिंट दे सकते हैं, चाहे मेल से भी आप प्रिंट आउट कर सकते हैं, वो भी ऑप्शन है इसमें। इसलिए एक वाईफाई कार्ड इधर देखिए लगा हुआ है। तो ये देखिए इसको ये वाईफाई कार्ड लगा हुआ है लॉजिक बोर्ड के साथ। पहले इसको हम डिसअसेंबल कर देते हैं। तो बी केयरफुली, जितने सारा केबल या वायर इसमें जुड़े हैं हर एक, अ, बहुत केयरफुली आपको इसको निकालना चाहिए, नहीं तो डैमेज हो सकते हैं। तो बी केयरफुल। ये देखिए ये वाईफाई कार्ड है, तो इसको हम साइड में रखते हैं। और अब हम क्या करेंगे, ये जो कैरेज जो पार्ट है ना, ये कैरेज पार्ट को हम थोड़ा अलग करेंगे, क्योंकि अभी, अ, और भी कुछ प्रॉब्लम है जो कि बीच-बीच में पेपर अटक जाते हैं, बीच में ठीक से पेपर पिकअप नहीं करते, वो भी, अ, हम एक बार चेक कर लेंगे। इसलिए इसको खोल रहे हैं कि बीच में कोई, अ, कुछ फंस ना जाए या फंस गया है तो वो भी हम क्लीन कर देंगे। तीनों स्क्रू से जुड़े रहते हैं, ज़्यादा स्क्रू नहीं है तो ज़्यादा चिंता करने की कोई बात नहीं है। इसको हम इस तरह खोल देते हैं। ये देखिए ये खुल गया, बहुत ही इजी है। और ये देखिए ये मोटर का वायर था, तो ये पार्ट हम अलग कर देते हैं, थोड़ा क्लीन कर देते हैं। आप लोग, अ, ब्रश यूज़ कर सकते हैं या आप, आपके पास कोई, अ, सॉफ्ट कॉपर है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो दोस्त आप ये जो, अ, सर्किट देख पा रहे हैं इसको डोर सेंसर कहते हैं। जब हम डोर को ओपन करते हैं ये सेंस करते हैं, और ये देखिए दो सेंसर लगे हुए हैं इसमें, ये कितना मूव हो रहा है इसको सेंस करते हैं ये वाला सेंसर, और साइड में ये डोर सेंसर है।
इसको भी हम थोड़ा क्लीन कर देंगे बाद में। ये देखिए मेन जो दिखाना है, ये देखिए इसमें एक आ, सेंसर भी है नेगेटिव की तरह, राउंड शेप के हैं। इसको थोड़ा क्लीन करना है। ध्यान पे रखिए कि जब आप क्लीन करेंगे तो थोड़ा बी केयरफुल, आप इसमें सॉफ्ट कपड़े यूज़ कर सकते हैं या टिश्यू पेपर यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा है। ये मूव करते हैं तो इसको हम क्लीन कर देंगे। अब देखिए ये जो है ना, इसको एनकोडर स्ट्रिप कहते हैं। तो इस स्ट्रिप हम क्या करेंगे, हटा देंगे, क्योंकि ई थ्री एरर जो आ रहे हैं ना, एक्चुअली मेन प्रॉब्लम है इस सेंसर में इशू आते हैं, इसलिए ई थ्री एरर शो करते हैं। मेजर जो इशू है ई थ्री। और ये जो देखिए इसको एनकोडर स्ट्रिप कहते हैं। ये जो स्ट्रिप है इसमें बहुत ही देखिए डैमेज हो चुका है। आपको इसमें कैमरा में ज़्यादा अच्छा नहीं देख पा रहे आप लोग शायद, फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए कई सारी जगह इसमें डैमेज हो चुके हैं। आ, ऐसा लग रहा है कि इसमें वाइट टाइप का कुछ हो गया, जैसे बहुत दिन कोई वल में कुछ हो जाते, ख़राब हो जाते, इस तरह का हो गया। ये देखिए मैंने जब क्लीन करने की कोशिश किया ना तो आफ्टर क्लीनिंग इस तरह हो गया। मतलब ये इतना ख़राब हो चुका है कि मैंने जस्ट एक बार क्लीन करने की कोशिश किया सॉफ्ट कपड़े से के साथ, इसको थोड़ा एक बार क्लीन किया तो इस तरह डैमेज हो चुका है। मतलब एक्चुअली नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, लेकिन ये स्ट्रिप अगर ख़राब हो चुका है तो आप क्लीन करेंगे तो ऐसा हो सकता है। तो देखिए ये नया एक एनकोडर स्ट्रिप हम इसमें डाल देंगे, ये वाला नया है और इसको आपको तो समझ में आ रहा है कि ये ख़राब हो चुका है, ऑलरेडी डैमेज हो चुका है। और ये जो मेन जो है एनकोडर स्ट्रिप का ये सेंसर, इस सेंसर को अच्छी तरह क्लीन करना है, क्योंकि ई थ्री एरर का मेन जो इशू है ये सेंसर के लिए शो करते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, सूती के कपड़े के साथ इसको, और मैंने एक जो कपड़ा है थोड़ा गीले कर लिया और अब इसको थोड़ा ध्यान से आपको करना है, तो बी केयरफुल। तो मैंने क्लीन कर दिया। अब इस साइड में जो ये वाला आपको दिखा रहे थे, इस सेंसर को हम थोड़ा क्लीन कर देंगे, घुमाते रहेंगे और क्लीन करते रहेंगे। ये मोटर के साथ एक बेल के तरह जुड़े रहते हैं बेल के साथ, तो अगर आप मोटर घुमाते हैं तो ये भी घूमेगा और आपको क्लीन हो जाएगा। आप टिश्यू पेपर या सॉफ्ट कॉटन के कपड़े यूज़ कर सकते हैं और कोई स्प्रिट थिनर इसमें यूज़ मत कीजिए। I remember again, don't use the thinner और अल्कोहल।
ये जो बेल्ट है ये घूमते हैं, तो इस तरह घुमाते हैं तो ये घूम जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम इस तरह इसको क्लीन कर देंगे। एक्चुअली इस तरह का प्रॉब्लम तब होते हैं कि कई दिन PRINTER यूज़ नहीं करते आप लोग, और ये जो है ना, ये रोलर है, पिकअप रोलर है, और इसमें दो रोलर रहते हैं। एक्चुअली ये फ़ोटो PRINTER टाइप का है, इसलिए दो रोलर रहते हैं, और जो डॉक्यूमेंट्स PRINTER होते हैं उसमें एक रोलर रहते हैं। तो ये फ़ोटो भी प्रिंट करते हैं, इसलिए दो रोलर है, क्योंकि फ़ोटो प्रिंट में बहुत अच्छे से पिकअप हो, इसलिए दो रोलर दिया जाता है इस PRINTER में। अब हम क्या करेंगे, नया जो ENCODER STRIP है, देखिए ये तीर चिन्ह जो है ना ऊपर में होना चाहिए, और बीच में ये वाला, ये देखिए सेंसर के बीच में ये फंस जाएगा। बी केयरफुल। आपको ये ENCODER STRIP लगाते वक्त ध्यान रखना होगा, जो ऊपर में आइकॉन है, तीर वाला आइकॉन ऊपर रहेगा, और आपको सही ढंग से लगाना है। अगर ये गलत लगा दिया आप लोगों ने तो ये एरर नहीं जाएगा और प्रिंट नहीं होगा। तो हम फिर से इसको असेंबल कर देते हैं। ENCODER STRIP ज़्यादा महंगा नहीं है, आसानी से मिल जाते हैं, आप मार्केट पे भी मिल सकते हैं, सर्विस सेंटर पे भी मिल सकता है। तो आपको जिधर से ख़रीदना है ख़रीद सकते हैं, चाहे HP सर्विस सेंटर हो या कोई भी IT shop हो। अब इस सेंसर, सेंसर को भी हम थोड़ा क्लीन कर देते हैं। इसको डोर सेंसर कहते हैं, ठीक है, क्योंकि जब हम CARTRIDGE ओपन करते हैं ये PRINTER सेंस करते हैं और ये हेड बीच में आके रुक जाते हैं, इसको डोर सेंसर कहते हैं। तो ये डोर सेंसर जो है इसको हम थोड़ा क्लीन कर देते हैं, बी केयरफुल। अब इसको असेंबल कर देते हैं, एक ही स्क्रू के साथ जुड़े रहते हैं। देखिए हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको लॉजिक बोर्ड कहते हैं, तो ये, ये लॉजिक बोर्ड भी हम इसमें असेंबल कर देते हैं। दो स्क्रू के साथ जुड़े रहते हैं, तो जितने सारे केबल है उसको भी इसमें जोड़ देना है। तो मैंने एक एक करके इसको जोड़ देंगे। पहले स्क्रू को लगा देते हैं।
ओके, अब इस वायर को जोड़ देते हैं। हर एक पिन का अलग अलग है, किसी का दो पिन, किसी का तीन पिन, किसी का चार, इस तरह है। और हर एक पिन में अलग अलग डिज़ाइन का है, इसलिए आपको शायद दिक्कत नहीं हो, होना चाहिए। फिर भी अब लगाते वक्त ध्यान रखिएगा कि एक की जगह दूसरा इसमें सेट ना हो जाए। एक्चुअली होना नहीं चाहिए, फिर भी आप गलत लगा देंगे तो ये बोर्ड डैमेज हो सकते हैं, तो केयरफुली इसको लगाना है। और ये हमने स्कैनर केबल इसमें जोड़ दिया। क्या स्कैनर केबल लगाते हुए आप ध्यान पे रखिए, नहीं तो टूट सकते हैं। और ये डिस्प्ले बोर्ड का है, तो मैंने अब ऑन कर दिया। ये देखिए, एक पेपर भी डाल देते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने क्या किया था कि ये देखिए ब्लैक इंक ड्राई है इसलिए एरर शो कर रही है, लेकिन कलर है तो हम कोशिश करेंगे, क्योंकि ये PRINTER जो है ना, PRINTER बहुत दिन पड़ा हुआ था, कई महीनों पड़ा हुआ था, इसलिए इसका ये पार्ट ख़राब हो चुका है ENCODER STRIP। ये देखिए PRINTER कॉन्फ़िगर जो पेज है, स्टेटस रिपोर्ट दिखा रहा है। ये देखिए, ये PRINTER जो है HP DESKJET INK ADVANTAGE 3635 all in one printer है। ये देखिए PRINTER स्टेटस रिपोर्ट, इसमें आ, कौन सा PRINTER है, model number, serial number, part number सब कुछ दे देते हैं। कितना टोटल पेज है, one three two six total page इसमें प्रिंट हुआ है। देखिए ये जो है, क्योंकि इसमें तीनों काली नहीं है, जो कलर CARTRIDGE भी है वो CARTRIDGE भी ख़राब है, इसलिए सिर्फ लाल टाइप का आया है। तो दोस्तों इस तरह आप अपना PRINTER सही कर सकते हैं। तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। आज इतना ही, जय हिंद, नमस्कार।